कांग्रेस डाल डाल, बीजेपी पात पात, और दोनों ही सूरत में लग रही है जनता की वाट। दोस्तों, ये इतिहास में पहली बार है कि विपक्ष सत्ता पक्ष से कह रहा हो कि आओ भाई संसद में बात करो, और सत्ता पक्ष हंगामा करके संसद ठप करके भाग रहा हो। ऐसा क्या है कि सत्ताधारी बीजेपी, बहुमत वाली बीजेपी संसद में विपक्ष को फेस करने से घबरा रही है? ये देखिए दोस्तों, ये लोग तख्ती लेकर संसद के बाहर खड़े हुए हैं और तख्ती पर लिखा हुआ नारा आप खुद पढ़ सकते हैं। ये वही नारा है दोस्तों जिसे सुनकर बीजेपी के कान से खून निकल आता है।
हमारे प्रिविलेज का आप हनन कर रहे हैं, हमारे प्रिविलेज का हनन कर रहे हैं।
अब ये दूसरा वाला वीडियो देख लीजिए, संसद के बाहर का है। इसमें सांसद लोग सब जेपीसी जेपीसी चिल्ला रहे हैं, लेकिन जेपीसी से बीजेपी को डर लगता है। और तो और दोस्तों, जिस राहुल गांधी से बीजेपी माफी मंगवाना चाहती है वो राहुल गांधी संसद पहुंचे तो संसद क्यों नहीं चलने दी? गांधी फिर से सेठ जी पर बात करने लगेंगे, ये बात बीजेपी को बड़े अच्छे से मालूम है। कांग्रेस ने एक वीडियो डालकर लिखा कि शेर संसद पहुंच गया है। इससे उनका मतलब था कि राहुल गांधी संसद पहुंच गए हैं, लेकिन राहुल गांधी को बोलने का मौका नहीं आया क्योंकि संसद बीजेपी के हंगामे की वजह से ठप हो चुकी थी।
आज एक मिनट के अंदर, मेरे आने के बाद एक मिनट के अंदर उन्होंने हाउस को एडजर्न कर दिया। होपफुल हूं कि शायद कल मुझे बोलने दें, क्योंकि मैं अपनी बात रखना चाहता हूं, मगर पक्का नहीं मालूम।
जिस सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी पर संसद चलाने की जिम्मेदारी है वो बीजेपी खुद सदन नहीं चलने दे रही है। दोस्तों, बीजेपी कहती है कि राहुल गांधी ने लंदन में कह दिया था कि भारत में लोकतंत्र खत्म हो गया है, इससे भारत का बड़ा अपमान हो गया है, ये राजद्रोह का मामला है। लेकिन असली सवाल ये है दोस्तों कि क्या राहुल गांधी ने गलत कहा है? दोस्तों, लोकतंत्र खत्म होना किसे कहते हैं? सबसे पहले तो आपको यह समझना पड़ेगा, लोकतंत्र खत्म होना उसे कहते हैं जब अंबेडकर के बनाए संविधान को ताक पर रखकर कोई पार्टी, कोई सरकार, संगठन या सत्ता का नेता अपनी आइडियोलॉजी से, अपने सिद्धांतों से देश को चलाए। जब भारत के संविधान को दरकिनार कर दिया जाए। दोस्तों, जब प्रज्ञा ठाकुर जैसी नेता हिंदू मुसलमान को लड़ाने की बात करे, संविधान की धज्जियां उड़ाए और कानून कुछ ना करे, उसे लोकतंत्र का खत्म होना कहते हैं। जब सरकारें अवैध तरीके से लोगों का घर गिराएं तो उसे लोकतंत्र का खत्म होना कहते हैं। जब कुछ लोग संविधान को किनारे करके देश को हिंदू राष्ट्र बनाने की मांग करें और कानून सोता रहे, उसे लोकतंत्र का खत्म होना कहते हैं। जब विपक्ष पर एक ही तरफा से 95% छापे पड़ते जाएं तो उसे लोकतंत्र का खत्म होना कहते हैं। लोकतंत्र खत्म होना उसे कहते हैं जब बिना संसद में बहस किए अध्यादेश के जरिए अचानक किसानों पर 3 कानून थोपने की कोशिश हो जाए।
लोकतंत्र का खत्म होना उसे कहते हैं जब उत्तर प्रदेश की विधानसभा के भीतर विपक्ष के धरने को दिखा रहे पत्रकारों को मार्शलों द्वारा पिटवाया जाए, जब रात के 12 बजे एक दलित बेटी की लाश को पुलिस तेल डाल करके आग लगा दे और पत्रकारों को घटना दिखाने से रोका जाए, इसे लोकतंत्र का खत्म होना ही कहते हैं। लोकतंत्र खत्म होना उसे कहते हैं दोस्तों जब संभल में संजय राणा नाम के एक पत्रकार को बीजेपी की मंत्री से सवाल पूछने पर मनमानी धाराएं लगा करके गिरफ्तार करवा दिया जाए। लोकतंत्र खत्म होना उसे कहते हैं जब आरक्षण को खत्म करने के लिए ठेके की नौकरियां लॉन्च कर दी जाए, जब सरकारें गिराने के लिए खुलेआम विधायकों को एक राज्य से भगाकर दूसरे राज्य, दूसरे से भगाकर तीसरे राज्य भगाकर ले जाया जाए, उसे लोकतंत्र का खत्म होना कहते हैं। जब विधायक खरीदे जाएं, जब विधायकों को डराकर सरकारें गिराई जाएं, उसे लोकतंत्र का खत्म होना कहते हैं। कौन करता है ये सब और क्यों करता है? ऐसा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होती। हाँ, संविधान होता, लोकतंत्र होता तो जांचें होती, कमेटियां बनती, लेकिन लोकतंत्र की जगह जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली सरकार से देश चल रहा है। संविधान के चीरहरण के तमाम किस्से हैं दोस्तों, अगर सब बताने बैठ जाऊंगी तो आप सात दिन तक सुनते जाएंगे और कथा समाप्त होगी नहीं। तो फिलहाल आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आज के टाइम पर बात दिल्ली में कहो, देहरादून में कहो, कहीं भी कहो, बात कहीं ना कहीं से पूरे देश पूरी दुनिया में पहुंचने में देर नहीं लगती। फिर लंदन में कहने से ही देशद्रोह हो गया, ये कौन सी बात है भाई? ये कौन सी किताब में लिखा है? क्या ये संविधान में लिखा है? या फिर संविधान को ना मानने वालों को सच्ची बातें हुजूर की शान में बड़ी गुस्ताखी लगती है, इसीलिए जो वो कहेंगे वही राष्ट्रद्रोह होगा? क्या सही गलत संविधान से नहीं पिताजी के हिसाब से तय होगा? राजद्रोह राष्ट्रद्रोह नहीं है। सरकार की आलोचना पूरे देश की आलोचना नहीं है। दोस्तों, मामला ये नहीं है कि राहुल गांधी ने लंदन में आखिर ऐसा क्या बोल दिया। असली बात यह है कि राहुल गांधी और कांग्रेस संसद में लाडले सेठ जी पर क्यों बोलते हैं भैया? विपक्ष संसद में सेठ जी और मोदी जी के रिश्तों पर आखिर क्यों बात करता है? सेठ जी दुनिया भर का माल छोड़ करके सरकारी माल ही अगर खरीदते जाएंगे तो लोग सवाल तो उठाएंगे ना जी। और एक ही सेठ खरीद रहे हैं तो कुछ बात तो होगी। जिन देशों के दौरों पर मोदी जी गए उन देशों से सेठ जी के देर सबेर सौदे होते रहे। हाँ, तो कुछ तो बात होगी। भारत में सेठ जी ज्यादातर उन बड़े सौदों में हाथ डालते हुए पाए गए जिसके मालिकों पर देर सवेर सीबीआई या ईडी की कार्रवाई हो चुकी है, तो कुछ तो बात होगी। यही बातें संसद में कांग्रेस कर रही है। राहुल गांधी ने अगर देश की बुराई की है तो सत्ता पक्ष क्यों संसद ठप कर रहा है? राहुल गांधी को बीजेपी पप्पू कहती है, तो पप्पू की बातें को बीजेपी इतना सीरियस क्यों लेने लगी कि उनकी बात पर संसद ठप कर रही है? दोस्तों, रणनीति बिल्कुल साफ है, न चलेगी संसद न उठेगा सेठ जी का सवाल। सेठ जी को जब देश थाली में सजाकर दिया गया है तो फिर संसद का एक सत्र तो कुर्बान किया ही जा सकता है। क्यों?
दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सच्ची और स्वतंत्र पत्रकारिता अगर आपको अच्छी लगती है तो सपोर्ट करिए, चैनल को ज्वाइन कीजिएगा, फेसबुक को फॉलो कीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।